एक Pop up Toaster से Bread Toast खाने का मजा ही अलग है। और मुझे आज तक ये समझ नहीं आया कि लोग ब्रेड पे मक्खन लगा के ऐसे ही कैसे खा सकते हैं जब इतनी शानदार चीज अवेलेबल है और इतनी सिंपल, और उससे आप इतना टेस्टी Bread Toast खा सकते हैं। लेकिन इतने सारे टोस्टर्स मैंने रखे क्यों हैं? मैंने इसलिए रखे हैं क्योंकि इन सब के अंदर बहुत बड़े डिफरेंसेस हैं जो आपके टेस्ट के एक्सपीरियंस को या तो बिल्कुल ख़राब कर देंगे या बहुत ज़्यादा अच्छा कर देंगे, और उसी के लिए मैंने ये कंपैरिजन वीडियो बनाया है। मेरा नाम है Vineet Malhotra और ये India का फर्स्ट होम अप्लायंस चैनल है जहां पे आपको ऐसे ही कंपैरिजन्स देखने को मिलेंगे। आज आपको Pop up Toasters का कंपैरिजन दिखाता हूं। बाकी सभी वीडियोस की तरह इस वीडियो के अंदर आपको मैं कोई ज्यादा पॉइंट्स बताने वाला नहीं हूं, सिर्फ एक ही पॉइंट बताऊंगा। Pop-up toasters are nothing but radiant heaters in a toaster body. यानी आप जो घर में रेडिएंट हीटर यूज करते हैं वही चीज है ये, लेकिन ये ब्रेड को टोस्ट करने के लिए यूज होती है। इसकी बिल्ड क्वालिटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आपको चेक करनी चाहिए, उसके बाद ही एक Pop up Toaster खरीदना चाहिए। Don't worry, ये काम मैं आपके लिए इस वीडियो के अंदर कर रहा हूं। एक और चीज, आपको Pop up Toaster के अंदर जो ब्रेड सपोर्ट मिलती है अंदर, इस वीडियो के अंदर आपने जो अभी अभी देखी, वो जो ब्रेड सपोर्ट है ये बहुत क्रूशियल रोल प्ले करती है ब्रेड के अच्छी टोस्ट क्वालिटी के लिए। ये सब मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अब आपको ये बताता हूं कि जितने भी टोस्टर्स अब आप देख रहे हैं ये सारे के सारे मैंने खुद खरीदे हैं और लगभग छह महीने से एक साल से मैं इन्हें यूज कर रहा हूं। इनको कंपेयर कर रहा हूं, कभी अपने ऑफिस में Bread Toast खिलाता हूं अपने स्टाफ को, कभी अपने घर के अंदर रोज Bread Toast का नाश्ता कर करके ये चेक करता हूं कि कौन सा Toaster सबसे अच्छी Bread Toast करके हमें दिखला रहा है। एंड यही करने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए होती है। ये सपोर्ट मुझे ज़रूर दीजिएगा। अब आपको दिखाता हूं इन सभी का कंपैरिजन। सबसे पहले आपको बताता हूं, हम जिन टोस्टर्स को चेक कर रहे हैं ये सारे के सारे टू स्लाइस Pop up Toasters हैं, यानी इसके अंदर आप दो ही ब्रेड डाल सकते हैं। कई ऐसे टोस्टर्स भी आते हैं जिनमें फोर स्लाइसेस डलते हैं, बट मैंने उनको ना खरीदा ना मैं उन्हें कंपेयर करने वाला हूं। और इनमें से भी सबसे पहले मैं तीन Pop up Toasters को एक साथ कंपेयर करूंगा, और उसका रीजन ये है कि ये तीन मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। और सरप्राइजिंगली आपको ये देखने पे पता चलेगा कि ये तीनों कितने पॉपुलर ब्रांड के हैं और ये तीनों कितने ज़्यादा बिकते हैं। मतलब अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे सबसे ज़्यादा बिकने वाले ये Pop up Toasters हैं and I didn't like their quality. और उसका रीज़न भी मैं आपको दूंगा। मैं पहले Pop up Toaster की बात करूंगा, मॉर्फी रिचर्ड्स का 700 वाट का Pop up Toaster, दूसरा पिजन का 750 वाट का और बजाज का भी 750 वाट का। And let me tell you, Bajaj का 750 वाट का Pop up Toaster सबसे ज्यादा highest selling Pop up Toaster है on Amazon and on Flipkart, and still I didn't like it और उसका रीजन मैं आपको आगे बताऊँगा, लेकिन तीनों Pop up toasters के अंदर आपको टू स्लाइस ऑप्शंस मिलेंगी, जैसे मैंने आपको बताया, और तीनों में ही सिक्स और सेवन ब्राउनिंग कंट्रोल यानी सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। इसका मतलब ये है कि अगर आप इसे ज़्यादा ब्राउन करना चाहते हैं तो ज़्यादा ब्राउन सेटिंग पे ले जाएँ, और अगर कम ब्राउन करना चाहते हैं तो वन टू थ्री पे ही सफिशिएंट है। लेकिन ये सब पेपर स्पेक्स हैं। मैं आपको एक्चुअल यूजर एक्सपीरियंस दिखाना चाहता हूँ कि हमने सब Pop up toasters को वन, टू और थ्री ब्राउनिंग सेटिंग्स पे यूज करके देखा, और इन सभी की पावर के अंदर भी कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। दो 750 वॉट के हैं और एक सिर्फ मॉर्फी रिचर्ड्स का ही 700 वॉट का है, बट उसके बावजूद हमें ब्रेड की टोस्ट क्वालिटी के अंदर ये फर्क देखने को मिला। ये आपने मॉर्फी रिचर्ड्स की ब्रेड क्वालिटी देखी, ये टोस्ट नहीं, ये जली हुई ब्रेड है। और आपने देखा कि हमने सिर्फ वन ब्राउन सेटिंग पे ही इसे यूज किया एंड उसके बावजूद ये हाल है। इसलिए जो लोग भी मॉर्फी रिचर्ड्स का एक Pop up Toaster लेना चाहते हैं, मैं तो अपनी सलाह दूँगा कि प्लीज अवॉइड। अगर आपको पिजन या फिर बजाज का Pop up Toaster लेना है then I would say you can skip it. उसके भी दो रीजंस हैं। पहला, क्योंकि इनके अंदर ब्रेड सपोर्ट नहीं है और ब्रेड सपोर्ट के ना होने की वजह से ब्रेड एक तरफ ही झुकी रहेगी और जिस तरफ झुकेगी वहीं से ज्यादा ब्राउन हो जाएगी। नो मैटर आप वन पे रखें, टू पे रखें, थ्री पे रखें, वो ज्यादा ब्राउन झुकी हुई तरफ हो जाएगी। एंड आपको इवन टोस्टिंग खानी है, you know, आपको एक ऐसा टोस्ट चाहिए जो इवन हो, और आपको ऐसा भी नहीं है कि दूसरे ब्रांड में ऑप्शन नहीं मिल रही है, so why go for this brand. और पिजन को ना रेकमेंड करने का एक और रीजन है कि उसकी build quality is not that good. एक Toaster के अंदर जैसे मैंने आपको बताया एक रेडिएंट हीटर होता है, और रेडिएंट हीटर के अंदर अगर बिल्ड क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो वो कल को उसका प्लास्टिक गल सकता है, वो खराब हो सकता है। और Toaster जैसी चीज़ हमारे you know घरों के अंदर पंद्रह-पंद्रह साल तक चलती थी, चाहे ये सात आठ सौ हजार रुपए की चीज़ है, लेकिन फिर भी दस-दस साल चला करती थी। एंड मुझे नहीं लगता कि पिजन का ये वाला दस साल भी Toaster चलेगा। That is why I don't recommend these three toasters at all. Bajaj का Toaster फिर भी अच्छा है, इसका आज का प्राइस आपकी स्क्रीन पे इस समय सामने है। मैं इसे रेकमेंड करता भी हूं और नहीं भी, क्योंकि मुझे लगता है कि इस प्राइस के अंदर ये वैल्यू फॉर मनी तो है, आपको you know toast की क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी, लेकिन आई स्टिल थिंक कि आपको इसी वैल्यू के अंदर कोई और Toaster ज़्यादा अच्छा मिल सकता है। आप चाहें तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने लिंक्स दिए हैं, जाइए इसे चेक करिए और मैं आपको अगले टोस्टर्स भी बताता हूं। जो एक्चुअली में मुझे बहुत अच्छे टोस्टर्स लगे उनमें से एक है हेवल्स का ये वाला Toaster.
ये हेवल्स का Toaster 750 वाट की पावर के साथ आता है और ये भी टू स्लाइस ऑप्शन के साथ आता है। आपको इसके अंदर सेवन ब्राउनिंग सेटिंग्स देखने को मिलेगी, आपको डीफ्रॉस्ट, रीहीट फंक्शन और रिमूवेबल क्रम्ब ट्रे भी देखने को मिलेगी। पर ये सारी चीजें हमें दूसरे ब्रांड के टोस्टर्स के अंदर भी देखने को मिलती है, तो इसमें डिफरेंस क्या है? हमें इन स्पेक्स से कोई लेना देना नहीं है, हमें लेना देना है कि एक्चुअली में इसकी ब्रेड टोस्टिंग क्वालिटी कैसी है। और वही जब हमने करके देखा then I was really really happy. इसके अंदर आपको इवन टोस्टिंग मिलेगी even at one browning setting and that is very very good, क्योंकि अगर मुझे कम ब्राउन ब्रेड खानी है वही सबसे बड़ा टेस्ट है। ज़्यादा ब्राउन तो कोई भी Toaster कर देगा, और ज़्यादा ब्राउन सेटिंग के अंदर होता क्या है, थोड़ा सा ज़्यादा पावर आपने देनी है एंड ज़्यादा ब्राउन ब्रेड हो जाएगी। But the main point is कि कम ब्राउन सेटिंग पे क्या ये Toaster अच्छी कड़क टोस्टेड ब्रेड निकाल पा रहा है? And that is what it is doing, and that is why Havells का ये वाला popup toaster is very very good. आपको हेवल्स की तरफ से टू इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी मिलेगी, लेकिन ये जो Toaster है इस समय अप्रॉक्सीमेटली टू थाउजेंड रुपीज का कॉस्ट करता है, which I think is slightly pricey, और ये थोड़ा सा कॉस्टली है क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर आपको दूसरे ब्रांड के टोस्टर्स अच्छी क्वालिटी के मिल सकते हैं, क्योंकि you know ऐसा नहीं है कि इसके अंदर कुछ अलग एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीचर्स हैं। इसके अंदर एक चीज़ बहुत अच्छी है, वो है ब्रेड सपोर्ट, उसी की वजह से आपको इवन टोस्टिंग मिलती है। बट नॉनदलेस ये Toaster बहुत अच्छा है, इसकी बिल्ड क्वालिटी भी मुझे अच्छी लगी। थोड़ी सी कॉर्ड शॉर्ट है but that does not make any difference. मैंने कौन सा किचन में Toaster रख के पाकिस्तान में कॉर्ड लगानी है, मैंने वहीं पे लगानी है, एंड that is why मुझे इससे कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। आपको इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जाइए इसे चेक करिए। अब आते हैं एक और प्रोडक्ट के ऊपर जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और अपील करा मुझे, क्योंकि अगारो के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो अगारो का ये वाला Pop up Toaster जो आप देख रहे हैं, this is also very good. Again 750 watt की पावर के साथ आता है और ये टू स्लाइस ऑप्शन वाला ही Toaster है, बट इसके अंदर आपको इंटीग्रेटेड बन रैक भी देखने को मिलेगा, which is very very good. अब इंटीग्रेटेड बन रैक का क्या फायदा भाई? जरूरी नहीं है कि मुझे ब्रेड खानी है, मुझे बन भी खाना हो सकता है, और अगर मुझे बन को टोस्ट करना हो वो मेरी मर्जी, और अगर मैं करना चाहता हूं तो कम से कम मेरे पास ऑप्शन तो है। So that is very very good and convenient. आपको एक फीचर मिल रहा है, आप यूज करें नहीं करें वो आपकी मर्जी है। इसके अंदर आपको जो छह ब्राउनिंग सेटिंग्स मिलती हैं, ये दिखने में नंबर कम है कि भाई दूसरों में सात मिलती है, किसी में आठ मिलती है, तो इसमें छह क्यों मिल रही है, उससे क्या फर्क पड़ता है? आपने कौन सा छह या सात पे एक्चुअली में ब्राउन करके खानी है, वो काली ब्रेड हो जाती है। सो, आपको मैं वन और टू की सेटिंग पे करी हुई ब्रेड दिखाता हूँ, एंड मुझे मज़ा इसलिए आया क्योंकि इसके अंदर आपको ब्रेड सपोर्ट भी मिलती है, सारे फीचर्स भी मिल रहे हैं, स्टॉप, कैंसिल, ये सारी चीज़ें, reheat, you know every feature is there. Bread crumb tray भी अच्छी क्वालिटी की है, overall the build quality is good and the bread is coming out to be evenly toasted bread. The main part is this, क्योंकि हमें कम टोस्टिंग पे ही तो देखना है कि ये Toaster कैसा काम कर रहा है और वो क्रिस्प ब्रेड दे रहा है कि नहीं। एंड यही चीज़ मुझे सबसे अच्छी लगी। And at what cost. But cost से पहले आपको अगर मैं वारंटी बताऊं, अगारो इस पे देते हैं वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, वो थोड़ी सी कम लगी मुझे, मतलब दूसरे ब्रांड दो साल तक की दे रहे हैं तो आप भी दो साल दे देते अगारो, बट नहीं देते तो उनकी मर्जी है। बट कॉस्ट में उन्होंने बहुत ज़्यादा कटौती कर रखी है। ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का ये मैंने खरीदा और मेरे ख्याल से इस समय भी यही प्राइस चल रहा है। आप इसका एग्जैक्ट प्राइस देखने के लिए इसका लिंक जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है उसे चेक कर सकते हैं। आप उसे क्लिक करेंगे, वो मेरा अफिलिएट लिंक है और उससे इस चैनल की थोड़ी सी मदद हो जाएगी बिना आपका प्राइस चेंज करे हुए। उससे परचेज कर लीजिएगा। I think it is truly the best value for money popup toaster, क्योंकि बारह सौ साठ रुपये एक्चुअली में जेन्युइनली वर्थ है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के। ये मतलब यार अठारह सौ, उन्नीस सौ या फिर दो हज़ार रुपये के Pop up Toaster लेके अगर मुझे ब्रेड सपोर्ट भी नहीं मिल रही है और इसके अंदर आपको ब्रेड सपोर्ट भी मिल रही है और, अ, बन सपोर्ट भी मिल रही है, you know seven fifty watt भी है। What else do I need? The build quality is also good. मुझे इवन क्रिस्प ब्रेड मिल रही है। आपको इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब आते हैं नंबर वन Toaster के ऊपर, और ये नंबर वन है भी और नहीं भी, क्योंकि I will leave the option completely up to you. Philips का 830 वाट का Pop up Toaster, जो कि बहुत ज़्यादा, you know it is very very famous और ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला Pop up Toaster है। आप कहीं पे चले जाए, किसी दुकान पे, अमेजॉन पे, फ्लिपकार्ट पे, कहीं चले जाओ, आपको Pop up Toaster के नाम पे फिलिप्स ही हाथ में दिखाएंगे। एंड फिलिप्स का Pop up Toaster no doubt has the best build quality, मतलब बेस्ट तो नहीं कह सकता हूँ, बट हाँ very very good build quality. आपको जो टोस्टिंग है वो सबसे ज़्यादा अच्छी मिलेगी। 830 वाट की पीक पावर के साथ आता है। Yes, it is a two slice toaster. आपको इसमें एट ब्राउनिंग सेटिंग्स देखने को मिलती हैं, stop, cancel, defrost, reheat function, सब टाइप की चीज़ें मिलती हैं। इनफैक्ट आपको इसके अंदर डस्ट कवर भी मिलता है, मतलब that is also very very good. ये मैं पता नहीं कब से देखता आ रहा हूँ, ये वही मॉडल चलता आ रहा है, मतलब बहुत साल हो गए वही सेम मॉडल है। इसमें कुछ टेक्नोलॉजी तो है नहीं जो बहुत एडवांसमेंट हो। द मेन पार्ट इज कि जब हम इससे ब्रेड निकालते हैं, it is so beautifully you know toasted, क्योंकि कोने कोने पे जब आपको इवन टोस्टिंग मिलेगी, आपको क्रिस्प एकदम ब्रेड मिलेगी, तो वही चीज़ तो आप चाहते हैं अपने Pop up Toaster से। So there is no doubt कि इससे बेटर क्वालिटी और शायद कोई भी नहीं दे सकता है, कोई भी नहीं। And no doubt it is one of the best you know pop-up toasters in the country in 2024 today.
बट इसकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा है। फिलिप्स इस मॉडल पे देते हैं टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और आपको ये मॉडल इस समय ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कॉस्ट करेगा। यू will be lucky अगर आपको ये थोड़ा पचास सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये और कम मिल जाए। मैंने इसके लिंक्स दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैंने इसे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंदर खरीदा था अमेजोन से, क्योंकि मुझे वो सबसे रीजनेबल कॉस्ट लगी। मार्केट में भी ये थोड़ा महंगा होता है। आपको you know मन है चेक करिए इसको, डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक्स दिए हैं। लेकिन मैं आपको एक और Toaster दिखाना चाहता हूँ जो पिछले एक साल से मैं अपने घर में यूज़ कर रहा हूँ। अब चॉइस आपकी है, आपने फिलिप्स लेना है या फिर आपने ये वाला अगारो का Pop up Toaster लेना है जो कि 850 वॉट की पीक पावर के साथ आता है, फिलिप्स जैसी ही पावर और टू स्लाइस Toaster ही है। लेकिन फ़र्क ये है कि ये स्टेनलेस स्टील बॉडी के साथ आता है। Remember what I told you कि आपको Pop up Toaster के अंदर बिल्ड क्वालिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिलिप्स भी प्लास्टिक है, इनफैक्ट सारे ही Pop up Toaster आपको प्लास्टिक के मिलेंगे, लेकिन ये स्टेनलेस स्टील का Pop up Toaster है तो कम से कम तीन साढ़े तीन हज़ार का होगा। एक्चुअली में ये उन्नीस सौ रुपये का कॉस्ट करता है इस समय। दैट इज़ द रीज़न मैं इसे खरीदा था, मैंने इसे खरीदा और अपने घर में लगभग एक साल से यूज कर रहा हूं and I am really really happy with this Agaro pop up toaster. इसमें भी आपको सेवन ब्राउनिंग सेटिंग्स मिलेंगी, stop, cancel, defrost, reheat function, removable crumb tray, सब टाइप के फीचर्स इसी के अंदर मिलेंगे। और इस पे अगारो की तरफ से एज यूजुअल आपको वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी मिलेगी। अब हाँ, आप कह सकते हैं कि यार वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी थोड़ी सी कम है, आपको दूसरे ब्रांड फिलिप्स जैसे ब्रांड दो साल की वारंटी देते हैं, बट वो पैसे भी तो ज़्यादा लेते हैं यार, मतलब वो बात ऐसे कर लो या ऐसे कर लो, बात तो यही है। अब एक साल मुझे हो चुका है, आज तक तो खराब हुआ नहीं और इसमें कोई खराब होने वाली चीज़ होती नहीं है, except for the spring quality जो जनरली खराब हो जाता है लोगों का, and the spring quality is very very good. आज की डेट में भी ये स्प्रिंग बहुत अच्छे से काम कर रहा है and I am very happy with it. The only con that I could find is कि हाँ, इसके ऊपर एक कवर होता, अब थोड़ा गंदा भी हो रहा है, मतलब ये मैंने यूज़ करा है, कितना चमकाया लेकिन फिर भी नहीं हो पाया, ठीक है। बट uh, अब इसके ऊपर अगर एक कवर होता तो वो थोड़ा और अच्छा होता, बट नहीं है तो मुझे कोई दुख नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जब हम Bread Toast करके सुबह नाश्ता करते हैं तो बहुत मज़ा आता है, मतलब बिल्कुल इवन टोस्ट होता है, प्रॉपर क्रिस्प होती है ब्रेड, और मुझे बहुत सिक्योरिटी है कि ये अच्छी बिल्ड क्वालिटी का Toaster है, क्योंकि मुझे पता है ये कभी नहीं पिघलेगा, मुझे पता है ये अगर मुझसे गिर भी गया तो मुझे सिर्फ डांट पड़ेगी, ये टूटेगा नहीं।
मतलब थिंक अबाउट इट कि ये सब चीज़ें कितनी इंपॉर्टेंट है आपके घर के लिए और आपको कौन सा लेना है, अगारो लेना है या फिलिप्स लेना है, वो आपकी मर्जी है। मैंने इन दोनों के लिंक्स दे दिए हैं। अप्रॉक्सीमेटली 1900 से 2000 रुपीस के बीच में ये कॉस्ट करता होगा इस समय जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, और इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर मिलेंगे। जाइए इसे चेक करिए। What are you waiting for. हल्के फुल्के अंदाज में ऐसे ही हमने अपनी छह महीने की टेस्टिंग का आपको पंद्रह मिनट में वीडियो बना के दिखा तो दिया, लेकिन आपको कैसा लगा ये वाला वीडियो बताइएगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में। और हाँ, आपको प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना है क्योंकि ये छोटी सी चीज़ आप जो खरीदेंगे इसमें आपका प्राइस एक रुपया भी चेंज नहीं होगा, लेकिन इस चैनल की चाहे थोड़े से अमाउंट की ही सही, वो जो सपोर्ट होती है उसे जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हम ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदते हैं और लगातार इसकी महीनों तक टेस्टिंग करके ये आपको बताते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छा है आपके पैसों के खरीदने के लिए। इसलिए इस चैनल को सपोर्ट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। मैं आपको फिर मिलता हूं अपने अगले वीडियो में, लेकिन जाने से पहले आपको दो और वीडियोस के सजेशन देके जा रहा हूं, ये रहे, इन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और बाय बाय, मैं आपको अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी मिल रहा हूं। Thank you.